Channel पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, क्योंकि unique videos की लिस्ट पड़ी है। और हाँ, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना और आपके अगर कुछ सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना।
Multi-page view. Window. Home.
Read this article.
Okay. 11:52 PM 1.1 kilobytes per second.
Change reading speed. Pause.
52.
तो दोस्तों ये क्या हो रहा था, मतलब हमने बस इतना ही बोला रीड दिस आर्टिकल और ये काफ़ी अच्छे से जो है रीड कर रहा था। ये एक इमेज है और वो इमेज है हिंदी लैंग्वेज में भी है, मराठी लैंग्वेज में भी है और इंग्लिश लैंग्वेज में भी है, लेकिन हमारा जो Google assistant है उस इमेज को बड़े ही आसानी से रीड कर रहा है। वो किसी भी पेज पर हो, किसी भी जगह पर हो, इमेज हो, आर्टिकल नहीं, टेक्स्ट नहीं, लेकिन इमेज को भी ये रीड कर लेता है। कैसे ये रीड करेगा, किस प्रकार से आप अपनी Google assistant से अपने फ़ोन की कहीं पर भी किसी भी जगह पर आपकी इमेज रखी हुई है उसको कैसे बड़ी ही आसानी से रीड करवा सकते हो, ये आज की इस वीडियो में हमने बताया। तो Google assistant की इस हिडन ट्रिक को जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। जो लोग जानते हैं वीडियो को स्किप कर सकते हैं, लेकिन जाते समय वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, लाइक से वीडियो रिकमेंड होती है। और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, वीडियो को शेयर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वीडियो जितना आप शेयर करोगे उतना ही हमें मोटिवेशन मिलेगा। तो वीडियो सभी के साथ शेयर जरूर करें। Telegram, WhatsApp group, about page में आप लोग जाके जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप बनाए गए हैं तो वो भी वहाँ पे जाके जुड़ सकते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त Jitu Raj. चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए एपिसोड को। फ़ोन की सेटिंग में और हमें कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी इसके लिए, तो फ़ोन की सेटिंग खोलेंगे हम लोग।
May 505 on the dock. Settings. 4. Settings. Google.
सेटिंग में आने के बाद गूगल का ऑप्शन है, हमें गूगल में जाना होगा।
Google account. Navigate up. Button.
Google account में आने के बाद हमें असिस्टेंट एंड सर्च सेटिंग होगी, उसमें जाना पड़ेगा। Google assistant setting में
Devices and share. Find my device. Mobile data and parental controls. Personal safety. Personalized. Set up and res- settings for Google. Set up settings for Google Apps.
Setting from Google apps, इसमें जाना हमें सबसे लास्ट वाला ऑप्शन है।
Connected apps.
इसमें जाने के बाद हमें जो है सर्च एंड असिस्टेंट में जाना होगा।
Search Google Play. Search Assistant and voice.
Search assistant and voice, इसमें जाएंगे।
Settings. Navigate up button.
अब यहाँ पर Google assistant setting में चलेंगे,
Voice. Language and read voice. About. Search widget. Language and read voice. Google Assistant.
Google assistant में चलेंगे।
Assistant settings.
यहाँ पर हमें जनरल में जाना होगा।
Edit box. Search.
Language. Locks. Music. Services. Use.
जनरल ढूंढेंगे,
Notes and list. Personal. Re- photos. Podcast. Purchase it. Quick freight. Reminder. Reservation. Routine. Shopping. Sh- stocks. Transport. Videos. Weather. Wellness. Your apps. Your data. Your people. Your place. Your vehicle. View viewer. Terms of bullet. Your apps. Wellness. Weather. Stocks. Shortcut. Shopping. Routine. Reservation. Remind. Quick phrase. Purchase it. Podcast. Photos. Service.
बहुत सारे ऑप्शन इसमें जनरल ढूंढना होगा।
Personal res- payments. Notific. Notes and li- news. Music. Lock screen. Language. Home control. Hey Google. General. Food and drink. General. Manage general settings for your assistant.
ठीक है, जनरल में चलेंगे हम लोग। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है Google assistant के, सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं।
Assistant settings. Navigate up. Button.
यहाँ पे जनरल में आपको एक ऑप्शन मिलता है, देखिए,
Use screen context. Asks Google to show you info related to what's on your screen when you hold the home button or search by voice.
ठीक है, यूज़ स्क्रीन कंटेंट, इसको आपको
Off. Switch for use screen context.
ऑफ होगा, इसको आपको ऑन करना है। यूज़ स्क्रीन कंटेंट को ऑन करना है, इसको ऑन करेंगे हम लोग।
On.
अब इसको ऑन कर लेने के बाद सिंपल है, आपको जो होम पे जाना है।
Home. But. Microsoft Launcher.
अब आप हमने देख लिया, सिंपल हमने जो है इसको ऑन कर लिया।
Settings. 4 of 5 on the dock. Home screen 1 of 2.
अब नॉर्मल आप हे गूगल की ये सेटिंग भी कर सकते हो या फिर होम बटन का भी यूज़ कर सकते हो। हम लोग WhatsApp खोलेंगे।
WhatsApp. Message. WhatsApp.
अब हमने WhatsApp में यहाँ पर एक इमेज खोल रखी है, देखिए ये व्यू फोटो, इस पर क्लिक करेंगे।
Message. Edit box. Emoji. View photo. Button. WhatsApp.
अब इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे, होम बटन पे लॉन्ग प्रेस करेंगे हम लोग,
Home. Button.
लॉन्ग प्रेस करेंगे इस पर, रीड दिस आर्टिकल, सिर्फ इतना ही बोलना है हमें।
All right.
ये देखिए
11:44 p.m. 10.3 kilobytes per second. 53. Yuraj. Today, 9:32 p.m. at 9:03 p.m. Phone for Dina user best accessi die Samsung phone for visually impaired best accessible Samsung phone for low vision. 6:11 p.m. 016 6:33 p.m. 003 6:33 p.m. Today. Q and APOC back even Google Lint text to speech G board talkback iPhone press volume plus and volume. Techphone seconds to turn off for blind user technology question and answer for visually impaired and Android and.
Change readings. Pause. But.
ये जो है हमने अपने फ़ोन का स्क्रीनशॉट निकाला था, WhatsApp में ही जो है हमने एक टेक्स्ट लिखा था, उसका स्क्रीनशॉट निकाल के हमने फ़ोटो बनाया है। तो ये जो है रीड करना इसने स्टार्ट कर दिया। काफ़ी सिंपल है, मतलब होम बटन को जैसे ही क्लिक किया, रीड आर्टिकल पे क्लिक किया तो इमेज पे जो भी है रीड करना स्टार्ट कर दिया। फिर से हम हिंदी वाली कोई इमेज उठाते हैं।
WhatsApp. Multi-page view. Message. WhatsApp. View photo. Button.
अब ये इंग्लिश इमेज है, इसमें हम हिंदी वाली इमेज पे चलते हैं।
Forward to 932 p. View photo. Button.
ये वाला जो फोटो है ये हिंदी है, तो इसको खोलेंगे।
WhatsApp.
अब होम बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे,
Multi-page view. Home. Button.
लॉन्ग प्रेस करेंगे इसे, रीड दिस आर्टिकल, देखते हैं क्या ये रीड करता है या नहीं।
Multi-page view. Win. Home button.
होम बटन हुआ नहीं क्लिक, एक बार फिर से करेंगे,
Microsoft Launcher. Home screen one of two. WhatsApp. Window. Mi- WhatsApp.
फिर से इमेज को खोलेंगे, यहाँ पर
Multi. Home button.
होम बटन को लॉन्ग प्रेस करेंगे, रीड दिस आर्टिकल। अब देखते हैं क्या ये रीड करता है या नहीं।
Multi-page. Home but.
रीड दिस आर्टिकल, देखते हैं।
All right. 11:46 p.m. 0.6 kilobytes per second.
ये स्क्रीनशॉट है हमारा,
Al 53. You the Raj of God's Empire today, 9:30 p.m.
ये हमने प्रतिलिपि में एक स्क्रीनशॉट निकाला था।
Amanaj. The Rise of God's Empire. Amanaj. 4.9, 4166. The Rise of Sarvadhikar copyright 7 hours 10 minutes.
इंग्लिश और हिंदी दोनों है इसमें।
God's Empire. 43400. Suspense, thriller, action और रोमांच. Fantasy, download, collections, 5 जोड़ TalkBack is on. Press and held, volume जोड़, and volume equals, for 3 seconds to turn off.
ये वाटर मार्क हमारा TalkBack ऑन है, ये वो भी रीड कर लेता है।
Support this content. View supporters.
अब यहाँ से हिंदी पढ़ेगा, देखिए।
Summary. महारानी, हमें बहुत खुशी हुई आप चार महीने बाद यहाँ आई, हम सब आपको बहुत याद कर रहे थे। युग ने कहा वो क्रिस्टियाना के साथ एक हॉल पत्रिका हॉल।
Change readings. Pause.
तो आप लोगों ने देखा ये मतलब सिर्फ होम बटन को प्रेस करने से ही जो है ये रीड करना स्टार्ट कर देता है। अब यहाँ पर आपको प्ले बटन और पॉज बटन भी मिल जाता है। जब आपका रीड करना हो गया तो उसके बाद आपको सिंपल बैक बटन वाला जेस्चर परफॉर्म करना होता है। स्वाइप डाउन देन लेफ्ट, ये आपको जेस्चर परफॉर्म करना पड़ेगा। जैसे अभी जेस्चर परफॉर्म करोगे तो आप बैक कर जाओगे और बैक करके फिर आप वापस उसी पेज पर पहुंच पाओगे। अब बीच में एक दो बार हुआ नहीं, हुआ इसलिए नहीं रहा था क्योंकि होम बटन की जगह पे जो है यहाँ पर ओवरव्यू बटन हमसे लॉन्ग प्रेस हो रहा था, इसके लिए हो नहीं रहा था ये। जैसे आप होम बटन को लॉन्ग प्रेस करोगे आपका गूगल असिस्टेंट खुलेगा और उसके बाद आप रीड दिस आर्टिकल पे जैसे ही बोलोगे रीड दिस आर्टिकल तो वो अच्छे से जो है रीड कर लेगा।
Home but.
तो इस तरह से जो है आप आ, किसी भी जो है इमेज को रीड करवा सकते हो अपनी गूगल असिस्टेंट से। अब हमने ये होम बटन का यूज़ किया क्योंकि हम hey Google okay Google generally use नहीं करते हैं। अगर आप हे गूगल या ओके गूगल यूज़ करते हो तो आपको होम बटन को लॉन्ग प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ आप इमेज को ओपन करो और वहाँ पर हे गूगल या ओके गूगल बोलो और रीड दिस आर्टिकल को बोल दो तो वो आपका रीड कर लेगा, है ना। इमेज जो है वो आपकी रीड कर लेगा। सिंपल है, काफ़ी ज़्यादा आसान है। अब आपको करना क्या है, ब्रीफ में यहाँ पे फिर से एक बार बता देता हूँ। सिंपल आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको गूगल में जाना है, वहाँ पर आपको गूगल ऐप्स सेटिंग में जाना है, वहाँ पर आपको सर्च एंड असिस्टेंट में जाना है, वहाँ पर आपको गूगल असिस्टेंट में जाना है, वहाँ पर जनरल में जाना है, जनरल में जा, जनरल में जाके स्क्रीन कंटेंट वाला जो ऑप्शन है उसको ऑन कर लेना है। वो बाय डिफ़ॉल्ट ऑफ होगा, उसको जैसे ही ऑन कर लोगे तो आपकी इमेज किसी भी लैंग्वेज में हो, किसी भी लैंग्वेज में वो काफ़ी अच्छे से रीड कर लेगा। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये गूगल की जो ट्रिक है वो समझ में आई होगी, पसंद भी आएगी। वीडियो आप ज़रूर सभी के साथ शेयर करोगे, लाइक करके जाओगे, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके जाओगे। मैं मिलता हूँ किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।